साज और आवाज साज और आवाज लेकर जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते है से कारिक्रम की मार्टिम से हम संगीत के जो हमारे यहाँ के कलाकार है, आकश्वणी जैपूर के कलाकार है, जैपूर के कलाकार, राइस्तान के कलाकार और रामिक रामिक जो भी कलाकार है, उनसे आपको रूबरू करवाते रहते हैं और इस कड़ी में आज भी हमारे साथ एक बहुत ही मशूर कलाकार हैं, जिनका नाम आपने बिल्कुल सुना होगा लेकिन राम हम थोड़ी देर में बताएंगे पहले उनके बारे में हम बात करना चाहेंगे जिया दोस्तों ये हैं जिनके लिए हम हमेशे आप से कहते हैं कि इस कारिक्रम में हम कभी संगीतकार को बलाते हैं कभी संगतकार को बलाते हैं कभी गयक कलाकार को बलाते हैं, आज भी इस कारिक्रम में हमारे एक बहुत ही मशूर हस्ती है, जो ना तो संगीतकार हैं ना संगतकार हैं, बकि हम वक बताना चाहिएंगे कि वो एक बहुत अच्छे गुलुकार हैं, बहुत अच्छे गयक कलाकार हैं, बहुत अच्छे गयक कल वाकिल हमारे साथ आज इस रीडियो में आप सभी ने उनका नाम सुना होगा, बहुत ही मशूर कलाकार हैं हमारे जैपूर आकशवणी के, जैपूर के, राजस्तान के और यहां तक उनके फन की हम बात करें तो उनका फन का जो जादू है, सिर्फ हमारे राज, शहर, देश नह है, माशालला देखने में बहुत खुबसरत हैं, और दिल के तो अच्छे इंसान है ही, और बाकी जो चीज़े हैं, जो हम कह रहे हैं, उनको आप खुद महसूस करेंगे, जब हो माइक पे आएंगे, तो अब जादा हम समय नहीं लेना चाहेंगे, इंतजार की घड़ें आप मातवकेल से, महमद अकिल सहाब, नमस्कार, कारीकर्म, साध, और रासमा आपका स्वागत थै, बहुत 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 खुक्रिया, कि आपके इतने खूसाइब इस प्लेड़ शूद प्रोगम, कोंग इतने लोग सुण रहे हैं, उन सभी को मेरा बहुत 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 नमस्क इस şiir के साथ तुम जो आये, तुम महखने लगी सारी महफिल पहले अपनी थी मगर आ अब है, तुम्हारी महफिल क्या वात है, क्या वात है बिलकुल हो ये, शiir बिलकुल आपके उपर हम इस अफ़साथ बिलकुल फिट बैटता है जिस तरीके से आपने आगास किया है कारिक्रम का और हम तो ही चाहते हैं कि ये जो मैफिल है चाहते हैं नहीं हो ही गई है आपकी आपी की मैफिल है आप बिलकुल बहुत खुबसरत आपने आगास किया है एक शेर के मादियम से मुहमदोगी साब बात्चित का सिलसला शुरू करते हैं और सबसे पहले हम आपसे जाना चाहेंगे कि आपका जन्म कहा हुआ, परविश कहा हुई, कैसे माहुल में हुई सर मैं बहुत ही खुशनसीब हूँ कि मेरी परवरिश हुई, जैपुर के ऐसे संगीत परिवार में जहां सोरों की अबादत होती चली आ रही है मेरे जो दादा जी थे, जिए उस्ताद मौमद इसमाईल साब वो और इंडिया रेडियो के एक बहुत बड़े आर्टिस्ट थे और जिनको इस फील्ड में जो है बड़े अदब से जिनका नाम ले जाता है उनके अलावा मेरे जो नाना मरहूम उस्ताद अफजल जैपुर वाले वो भी बहुत बड़े पाये के आर्टिस्ट थे जिनोंने अपना नाम जो है वो संगीत शेतर में बहुत उंचे लेवल पर साबित किया मुझे संगीत की शिक्षा जो मिली और मिल रही है वो विश्व विक्षाद घजल गायक उस्ताद हैमद उस्ताद मुहमद उस्ताद साब से और ये बहुत थी बड़ी सुभागे की बात है कि हर अदमी की परवरिश ममी पापा की पास होती है लेकिन मुझे जो पाला गया बच्पन से वो जब मैं एक सवा साल का था तो जो मेरे नाना मरहूम थे उस्ताद अफ़ल उस्ताद साब वो अपने पास इनों ने मुझे पाला और मेरे परवरिश मेरे नन्याल में होई तो एमध असेर मुझे साथ मेरे उस्ताद तो हैं ये लेकिन मेरे ममी पापा से बढ़कर रहे क्योंकि मेरी परवरिश उन लोगों ने किए और पहली बातों मैं कुछ भी नहीं हूँ लेकिन जो कुछ भी थोड़ा बहुत है वो उपर वाले के करम की बात उस्ताद की बजलत है बलकि मैं एक शेर पढ़ना चाहूँगा उनके लिए कि ऐसे लोगों को फरिश्टों के सलाम आते हैं ऐसे लोगों को फरिश्टों के सलाम आते हैं जो बुरे वक्त में इनसान के काम आते हैं बहुत खूँँ बहुत खूँँ तो शौक मुझे थंकीत का इसलिए ज्यादा हुआ ये कहले जिए कि विरासत में तो उसका करम है ही लेकिन विरासत में मिलने के साथ-साथ इनसान को जब तक वो गाना में जाना ना सीखे तो तब तक अधूरा है तो मुझे याद है कि कभ मैं जब काफी छोटा था तो उस्ताद साब अपने एक शागिर्द को एक कंपोजिशन याद करा रहे थे मैं में जाके बैठ गया तो उस्ताद साब ने शागिर्द को सिखा दी अगले दिन बोले कि आप आईएगा फिर आप सुनाईएगा तो मैं क्योंकि काफी छोटा था छोटे बच्चे को जारा तमीज तो होती नहीं है नीडर होता है तो मैंने वो कमशन याद कर ली उस्ताद ने देख लिया कि इसने याद कर ली अगले दिन जब वो शागिर्द आये तो उस्ताद ने कहा कि बिटा सुनाओ तो उनको पूरी याद ने थी लेकिन उस्ताद ने मुझे का सुनाओ तो मुझे अलागा कर मैं पूरी याद हो चुकी थी तो उस्ताद ने मुझे पहली बार मुझे as a child artist सुर संगम एक competition होता है आज भी होता है जो master मदन साब थे जो बहुती कम उमर में गोज़र गए थे याद में अभी भी होता है तब मुझे पहली बार उन्होंने वहाँ पेश किया और मैं खुशनसीब हूँ कि जैदेव साब मिस्ट डैक्टर रवी साब ने मुझे फस्ट आवड़ दिया मेरी शुरुआद इस तरह से हो रही आपके संगित की यात्रा की हम बात करें संगित का सफर तो आपका शुरू हो ही चुका आपने बताया है कि आपने कम्प्टिशन में भाग लिया और वहाँ जैदेश आपने आपको ओड़ दिया सभानित किया लेकिन क्या बच्पन से आपका खुद का संगित की तरफ रुजान था या घर के माहूल के कारण जो विरासत में अपने संगित घर में था सब देखिए मेरा अपना ऐसा मनना है कि इनसान माहूल से ही बनता है और माहूल से ही बिगड़ता है अगर आपके आज़ पास अच्छा माहूल हो तो आप उसमें ड़ल याथ तो मेरे साथ भी रहा कि जायर सी बाते बच्छपन जब मैंने देखा अपना तब उस्ताद अजपर वाले मेरे नाना उनकी सुरकानों को पढ़ ले हैं जिरे उस्ताद रियाज कर रहे हैं वो पढ़ रहे हैं और भी जितने हमारे अच्छे अच्छे आइटिस हमारे हैं वो लोग आते तो मुझे वाता वरंड जो है अट्मास्फियर वो ही मिला तो उससे मुझे शौक अपने अप होना शुरू हुआ मुझे ये भी याद है कि कई बार ऐसा होता था जब मैं काफी चोटा था और मैं किसी जगा से गुजरता था किसी शौप में अगर कोई भी गाना बज़ रहा है फिल्म हो या क्लासिकल कुछ भी तो मैं उनसे कहा करता था कि मैं दो मिट खड़ा हो सकता हूं तो इतना शौक गुजर रहा है मुझे और अभी भी मुझे इतना शौक है कि मैं संगीत के बगर कुछ नहीं हूँ आपकी तो तालिम हुई विधिवत तालिम संगीत की हमने कहीं सुना है कि आपने जो संगीत की तालिम लिए यह गुरू शिश्शी परमपरा के अंतर काद़ आपने दालिए तो आपके गुरू कोँ है घर के तो घर आपके वाली तो थी पिता का तो माहूल था ही नाना का भी आपने जिकर किया है उसके अलावा ने मैने जैसा आप से आईर्थ किया कि नेन्याल में परवरिश होई है तो मेरे गुरू उस्ताद एहमद सेन महुंद सेन साह भी है उनके लावा मैं आच तक किसी सीखा नहीं है उन्हीं से कोशिश करता हूँ मैं आज भी सीखने की और यह है कि अगर आपको अच्छे गुरू मिल जाए तो इन्सान की तक्दीर बदल जाती है बहुत सही कहरे है एक पत्थर की भी तक्दीर बदल सकती है शर्ती है कि सरीखे से तराशा जाती है क्या बात है बहुत से किसे शिशी को जो तालिम मिलती है तो उसके लिए बहुत तो उसको मेहनत करनी पड़ती है बहुत समर्पन करना पड़ता है आप कानुभव कैसा रहा सर देखिए मैनत के बगर तो कोई भी काम अधूरा है संगीत ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें इनसान ये कभी नहीं कह सकता कि मैं सीख चुका हूँ ये रोज सीखने वाली विद्या है तो उस्ताद के परती इनसान वफादार है उनसे इमान दरी से सीखे और खुद कड़ी मैनत करे अस्ताद जो बताते हैं उसको बाकाइदा करना चीए कई बर ऐसा होता है कि इनसान सोचता है तो मैं ने सीख लिया था ये दुब़ार और को बता रहे उसकी भी कोई वज़ा होती है अगर उस्ताद आपको कोई ऐसी चीज दुबारा बता रहा है तो यानि उनका तजरुबा जो है उसके एसाब से कर रहा है तो उस्ताद के प्रती वफदार होके कड़ी बहनत कर नीचे है क्योंकि ये अगर सीखो गाना बजाना तो गाना है ना सीखो तो गा ना क्या बात है बहुत अच्छी प्रती से समझाए है मुजिक जो है वो सीखने वाली चीज है हमेश मुहमद वकिल साब बात चीट करते हैं बड़ा आनन दारा है आपसे बात करने में लेकिन हम यो कारिकर्म ने करके यहां बैठे हैं साथ और आवाज तो हमारे शोता इस कारिकर्म में आपकी आवाज के साथ थोड़ा सा संगीत का लुट भी लेना चाहते हैं एक कोई रचना आपकी पसंद की जो हमारे शोताओं को हम दूस्नवा पाइए सार रजनायत बहुत सारी पसंदे मगार क्योंकि मैं मौम्मद रफीस आपका बहुत बड़ा फैन हूँ तो उनका गायवो एक घजल नुमा गीत है चौद्वी का चांद हो या अफ़ताब हो जो भी हो तुम खुदा की खुदा की खुदा ला जवाब हो ला जवाब हो चौद्वी का चांद हो या अफ़ताब हो जो भी हो तुम खुदा की खुदा की खुद्वी का चांद हो जुल्पे हैं जैसे कादों पे बादल जुके हुए आँखे हैं जैसे मैं के प्याले भरे हुए मस्ती है जिसमें प्यार के तुम वो शराब हो चादों का चाद हो चेहरा है जैसे जील में हस्ता हुआ कवल या जिन्दगी के साज पे छेडी हुई घजल जाने बहर तुम किसे शायर का ख्वाब हो जोदवी का चाद हो होटों पे खेलती है तब सुंक बिजलियां सजदे तुमारी राह में करती है कह कशां दुनिया ए हुसन औ इश्क का तुम ही शबाब हो जोदवी का चाद हो या अफताब हो जोदवी का चाद हो या अफताब हो जो भी हो तुम खुदा की कसम ला जवाब हो बहुत एक खुबसरत रचना आपकी पसंद की अभी हमने सुनी मुहमद रफीकी साहब की आवाज में और जैसे कि आपने कहाई इसमें कुछ गजल का अंदाज भी था बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करते-करते संगीत की अभी आपने बात करी थी और आपने जिकर किया था एक इवेंट का दो बार विनर रहे हैं उसमें 97 और 98 वो एक अलगी एक्सपिरियंस था कि सिर्फ जैपूर में गाया था उससे पहले लेकिन मेरी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आया जब मैं सबसे पहले सारी गामा मैंने पार्टिसिपेट किया और मैंने उसका फाइनल जीता सेमी फाइनल एपिसूड में थे सा कॉमपेटिशन था और जो जजजेज की पैनल उसमें थी मेरा ऐसा मानना है अपना कि वैसे जजेज ना तो अब दोबार आ सकते ना उनको लाया जा सकते हम बहुत खुशनसीब हैं कि जिनके सामने हमने कोशिश की कुछ थोड़ा सा पेश करना है कि हम उनके सामने गा नहीं सकते वो इतने बड़ी शक्सियत हैं जैसे अनिल विस्वास साब नौशास साब खयाम साब उपिन हीरा जी कलेंजी अनन जी भाई पड़ी जसराजी पड़ी थरिपरसाथ चौरसिया जी पर्मिन सुल्ताना जी जगजी सिंग साब ये हमारे जजेज थे और ये बहुत बड़ा आवार्ड है मेरे लिए जो उन लोगों नो मुझे फस्ट आवार्ड दिया तो ये जिन्दकी बड़ भूर नहीं सकते कि एतने बड़े गुनीजन के सामने हमने हाजरी दी और उनसे आवार्ड प्राप्ट किया जी जी तब से मेरी जो है वो पूरी लाइफ चेंज हो चुकी थी पहले मुझे जैपूर में को नहीं जानता था सबसे बड़ी बात तो जो मैंने महसूस की जो लोग संकीत सीखे होते हैं भरे होते हैं वो कभी किसी से ऐसी कुछ बात नहीं करते हैं जो अपने जूनियर को तकलिफ दे ये इतने बड़े लोग थे जो अगर हमसे कुछ कैबी देते तो तो हमारी शान बढ़ती बावजूद इसके इन लोगों ने हमें होसला दिया मुझे याद है कि जग्जी सिंग साफ ने और सबी लोगों ने बहुत कहा कि बेटा बहुत बढ़िया और अच्छा गाओ लेकिन मैं नर्वस था जब इन लोगों को मैं देखा तो मैं इतने सारे लोगों देखके थोड़ा नर्वस हो गया मैंने अपने उस्ताज साब को फोन लगाया जैपूर जब आंबे था उस वक्त उस्ताज यसी दिबात है उस्ताज साब ने कहा देखो बेटा जो सिखाया है उसको इमान दरी से गाना दिल से गाना उनकी इज़त करो सब कलाकारों की बड़े लोगों की लेकिन जब तुम गा रहे हो तो तुमें ही गाना है अच्छा गाओ के तुम खोश होंगे इसलिए नर्वस होने की जगा दिल से गाओ यह मैं सोचो कि मेरा क्या होगा मैं फास्ट आउँगा सेकेंड आउगा जी गाना गाओ तो उस वक्त पे और आज के वक्त पे यह फर्क जो मैं महसूस करता हूँ कि वो टाइम पे पब्लिक वोटिंग नहीं होती थी सिर्फ जो आपने सीखा है उसी के बल पे आप आते थे और आजकल ड्रामा ज़्यादा है होता ही है कि आदमी अपने घर की बात कहीं भार नहीं करता आज ज्यादा सुनने में ऐसा होता है कि मेरे घर में तकलीफ है रूटी नहीं है मैं परिशान हूँ अरे आप परिशान हो तो आगर इमान दरी से काम करो संगीद करो मैनत करो तो अपने आप दिन बदल जाएंगे रियास करो तो राज करो जो आदमी अच्छा काता है उसको लोग हमेशा याद रखते तो वो फर्क था कि उस पब्लिक वोटिंग नहीं होती थी उस वक्ट जज़ें सी सुनते थे बिलकुस सही है वो समय ऐसा था जिस तरह में वास्तम जो कला की पूज़ा होती ते जो कला कार है वास्तम है वही प्राइस की बेनर हुआ करता तो उसको समान मिलता था लेकिन आज की ताइक जैसे भी आपने का वोटिंग होती तो वोटिंग में कई बार हमको भी लगता है बैठे बैठे जब हम प्रोगाम्स देख रहे होते हैं तो हमें लगता है कि यह नहीं आना चाहिए था यह आना चाहिए था लेकिन वोटिंग के हिसाफ से फस्स सेकेंड प्राइस उनको मिल जाती है आपके साथ एक बहुत बड़ा नाम जुड़ा हुआ है जब इतना बड़ा नाम किसी शक्सियत के साथ जुड़ा हुआता है तो दो चीज़ें होती है उस नाम का फाइदा भी मिलता है और उस नाम का कई बार नुकसान भी हो जाता है क्योंकि एक दबाव जो कलाका है रहा अपने पर महसूस करने लगता है और लोग उनसे उम्मीद भी करने लगते है कि वही है तो उनके शिशे इस लेविल तक उनको जाना चाहिए क्या अपनी जिन्दगी में आपने कभी ऐसा दवाव महसूस किया सर मुझे जाता है कि मुझे यादे मेरा काफी अच्छा सफ़र हो चुका है मेरे उस्ताद के नाम के मुझे नुकसान कभी नहीं हुए लेकिन एक बास जरूर है कि जब मैं 1997 में गया सारी गामा के लिए तो उन लोगों ने मुझे एक बास समझाए थी मेरे उस्तादों ने कि बेटा हमारा नाम मत लेना जब तक तुम जीत ना जाओ लेकिन हमारा नाम पहले मत लेना ऐसा ना हो कि लोग समझे कि सिफारशी है यह उनके नाम से कैश कर रहा है तो जब सोनो निगम साब ने मुझे से पूछा कि आप किन से सीखती हो मैं अभी मन नहीं बता सकता आपको लेकिन जब मैं फाइनल जीत चुका था तब मैंने यह का कि मेरे उस्ताद फखरीया का कि मेरे उस्ताद एमद सेनोंसिंस जाब है तो मैंने जो है वो मुझे बहुत मिरे बड़ी बात बता ही रहने कि अपने अपना जो सीखा है क्योंकि इल्म और इश्कम है इंसान को खोदी थाबित करना पड़ता है तो सारे गामा के बाद ही हुआ कि मेरे बहुत सारे अलबमस आये लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आया और एक अलबम आया था मेरा जिसको नाम था सपने सपने एक ऐसा कमपाइलेशन अलबम था जो सारे फाइनिलिस्स का एक-एक सॉंग था तो उसमें जो मेरे एक सौंग आया था वो बहुती मेरे लिए खास है आज भी क्योंकि निदा फाजली साब निज़ कपू साब निज़ कंपोस किया था और उस गाने के जरीए उस गीत के जरीए जो एक पैगाम था वो था महबत का भाई चारे का हमारे जैपूर के बहुत अच्छे शायर हैं एक राम राजिस्थानी साब उनका कता याद आता है मुझे कि हाथों में गीता रखेंगे सीनों में कुरान रखेंगे मेर बढ़ाए जो आपस में वही धरम एमान रखेंगे शंक बजे भाई चारे का अमन की एक अजान रखेंगे काबा और काशी भी होगा पहले हिंदोस्तान रखेंगे तो मैं चाहूँगा कि आप मेरा वो सौंग दीवारे उठाना जो है लोगों को सुनाया है तो बड़ी खोशी होगा हम भी सुनेंगे साथ साथ दीवारे उठाना तो हर युक की सियासत है दीवारे उठाना तो हर युक की सियासत है ये दुनिया जहां तक है इनसा की विरासत है दीवारे उठाना तो हर युक की सियासत है खोशियों में है चमक वोही आश्कों में है कसक वोही चाहे कहीं भी जाओ तुम प्यार में है हर आख शरारत है हर आख शरारत है हर दिल में महाबत है हर दिल में महाबत है विवारे उठाना तो हर युक की सियासत है बच्चों की मुस्कुरा हटे मां के दिलों की आहटे एक सी है हर एक जगा चेहरों की जग मगा हटे मैं तेरी जुरूरत हूं मैं तेरी जुरूरत हूं तू मेरी जुरूरत है तू मेरी जुरूरत है दिवारे उठाना तो हर युक की सियासत है तू मेरी जुरूरत है जुरूरत है जलका स्वरूप एक है आंगन जुदा जुदा ही सही सूरज की दूप एक है मंदिर में जुमूरत है मंदिर में जुमूरत है मस्जिद में वो खुदरत है मस्जिद में वो खुदरत है पिवारे उठाना तो हर युक की सियासत है ये दुनिया जहां तक है इनसा की दिरासत है इनसा की दिरासत है इनसा की दिरासत है बहुत खूब बहुत खूब जितने खूबसूरत रचना थी अतना ये खूबसूरत अंदाज से आपने इसको गया भी अवके साब बहुत बहुत बढ़ा ही आपको इसके लिए और आप जाने जाते हैं घसल गाई के लिए जाने जाते हैं तो फिल्मी गाने भी उसमें गाने बढ़ते थे और मज़ा आता है फिल्मी गानों के लेकिन पहली पसंद तो मेरी घजल है घजल पहली पसंद इसलिए है कि इसमें दो शौक एक साथ पूरे होते है गाई की का भी और शायरी का भी गाई की भी क्योंकि जो हमारे घजल गाई जाती ही वो राग बेजड होती है तो अगर राग बेजड गा रहे हैं तो उसमें अच्छी घजल गा सकते हैं तो शायरी का भी बड़ा शौक रहा है मुझे तो घजल अगर हम गाएंगे तो गाई की शायरी दोनों मिक्सों के घजल गाई है जी बिलकुल होती है बिलकुल तो ये शौक इस तरह पूरा होता है और मैंने काफी घजलें गाई हैं अब तक अलबम्स में और जो घजल के बादशाह हैं जगी सिंग साथ उनके साथ भी जो है मुझे दो से तीन कॉंसर्ट करने का मौका मिल चुका है और बड़ी यादगर रही वो कॉंसर्ट क्योंके जगी सिंग साथ एक कैसे फनकार थे जो के बहुत लाजवाब आटिस उसमी जानते थे इंसान भी बहुत अच्छे थे वो उननों कभी भी ना तो हमें डाटा लेकिन उनके साथ जो जो चीज़ें गुजरी हैं वो बड़ी यादगार हैं क्योंकि एक बार उननोंने मुझे अपने मिज़िक डिरेक्शन में राजबबर साब का एक सीरियल था महराजा रंजी सिंग उसमें गवाय था और जनरीकर्डिंग होनी थी इत्रॉट्न इस दिन तो शायद एदीज उसकती है अकर चांड हो जाएगी तो कहते हैं क्यों? एद बाले दिन काम नहीं होता क्या? मैसले काम तो होता है बड़ी बात थी कि उनके मिज़िक डाइक्षन उनका बड़पा देखी है तो वहाँ पे उन्होंने जिस दिन ईद के दिन शीर खुर्मा बनता है तो उन्होंने मुझे बगर बताया सर्प्राइस की तोर पे शीर खुर्मा बनवाया था ताकि इसको कमी महसूस था और जितने प्यार से उन्होंने गवाया वो बहुत ही यादगार है उसके अलावा राजकोर्ट में दुरुगा जसराजी के एक इवेंट में अपने साथ गवाया और इतने प्यार से गवाया कि जब आउडियन्स ने क्वेशन्स किये तो बोले इसे में पूछो मुहमद बाकी से में क्वेशन करो तो ऐसे करके वो मतलब ये महसूस नहीं होने देते थे कि मैं बहुत बड़ा आर्टिस्ट हूँ ये भी जूनियर है अपने जूनियर से जो लोग प्यार करते हैं जिसको आगे बढ़ाते हैं वो ये तो सीनियर होते हैं तो हमेशा जन्दा रहेंगे अपने गजलों के बाते हैं मैं चाहूँगा कि मैंने गजल उनके लिए गाई थी पूरे एक अलबम किया था मैंने गुजारिश के नाम से जिसमें जितने भी मेरे बड़े सीनियर आर्टिस्स हैं उनको ट्रिम्यूट दिया था तो जग्जी सिंग साब के लिए भी मैंने गजल गाई थी मैंने कोशिश की थी तो वो अगर आप सुनाएगे बिल्कुल सुरूर सुनेंगे निकलता रहा है आफुताव आहिस्ता आहिस्ता निकलता रहा है आफ ताब आहिस्ता आहिस्ता सरती जाए है रुख से नकाब आहिस्ता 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 आहिस्त लगे जब वो तो हमसे कर लिया पर्दार जवाँ ने लगे जब वो तो हमसे कर लिया पर्दार हया यक लगत आई और शबाब हैस्ता आहस्ता हया यक लगत आई और शबाब आहस्ता आहस्ता निकलता रहा है आ खताब आहिस्ता आहिस्ता सरटी जाए है दुख हुसे नकाब आहिस्ता आहिस्ता अग्या काफाना क्टपो पिलाऊ आहिस्ता आढ़ए आ तो कि शांगे थिर्ट आहिस्ताः आए कर ले ना हूं परिष्टों अब तो सोने दो कभी पुरुसत में कर ले ना हूं हिसाब आहिस्ता आहिस्ता कभी पुरुसत में कर ले ना हिसाब आहिस्ता आहिस्ता निकलता रहा है आहिस्ता आहिस्ता सरकती जाए है रुख से नकाब आहिस्ता आहिस्ता सरकती जाए है रुख से नकाब आहिस्ता आहिस्ता बहुत ही खुबसरत घजल है और हम भी जब चोटे थे तब से इस घजल को सुन देगा रहे हैं और बहुत अच्छा लगा है इस घजल को सुन करके कि हम तुम साथ हैं तो ये अलबम फेरे अब तक रिलीज हो चुके है लेकिन जो घजल थी मेरी पहली सोल अलबम ये कसक दिल के दिल में चुभी रह गई जिन्दकी में तुम्हारी कमी रह गई ये घजल बहुत ही मकबूल हुई तो ये घजल मेरे दिल के बड़ा नजदीक है तो हम सुनना चाहेंगे आपके जिए दिल के नजदीक है हम चाहते हमारे शोताओं को भी तो पतल से लएकि आपके दिल के नजदीक क्या है जरूर सब जरूर जिन्दकी में तुम्हारी कमी रह गई ये कसक दिल की दिल में चुभी रह गई जिन्दगी में तुम्हारी कमी रह गई ये कसक दिल की दिल में चुभी रह गई जिन्दगी में चुभी रह गई जिन्दगी आदी बठी रह गई जिन्दगी आदी बठी रह गई जिन्दगी में तुम्हारी कमी रह गई ये कसक दिल की दिल में चुभी रह गई मैंने रोका नहीं वो चला है गया मैंने रोका नहीं वो चला भी गया बेबसी दूर तक देखती रह गई जिन्दगी में तुम्हारी कमी रह गई ये कसक दिल की दिल में चुभी रह गई ये कसक दिल की दिल में चुभी रह गई जिन्दगी में तुम्हारी कमी रह गई किस की कमी रह गई किस से क्या कहना चाह रहे थे आप ये कमी तो किसी के नहीं रह गई लेकि ये है कि ये गजल बशीर बदत साब की बड़ी अच्छी गजल है बड़ा सराप और लोगों सुनते हैं इसको अच्छी रखता है देश के बहुत सारे कलाकारों के साथ आपने गईा है जिक जिसिंग साथ का अज़ता आपने खिर किया और कौन कौन से कलाकार है जिनके साथ आपको गाने का मौका मिला स्टेश शेयर करने का मौका मिला पंडित अजे चकरवरती साथ के साथ गाया आनूब जिरोटा साथ, पंकर अज़दास जी तरदी साथ, कविता किष्ण मूर्ती जी शरिया गोशाल, सुनिती चौहान और ऐसे कई आर्टिस हैं के साथ गाने का मौका मिला है इन सब के साथ आपने गाया है, स्टेश शेयर किये कोई ऐसी याद जो आपके बिल्कुल दिल के करीब हो जी महफिल नहीं तो ऐसी है जो काफी मैने गाई है देश विदेश में लेकिन सिर्फ एक ऐसी महफिल है जिसको मैं जिन्दकी में बोलने सकता मुझे याद है कि जैपूर की ही बात है कि जब NKP Salve साबने मुझे जैपूर में सुना तो उन्होंने मुझे कहा वो जनवरी का मेने था 2001 तब उन्होंने मुझे कहा कि बई बेटा मैं बहुत खुश हुआ हूँ और 18th March यानि दो मेने बाद एक डेट है 18th March उसको आप लोग कर दो एक बहुत बड़ा सर्प्राइज है जो आपको वो टाइम पर मिलेगा तो आप खुश हो जाओ तो आदमी क्या होता है सुनने के बाद कोई गिफ्ट देता है महबद से कुछ भी होता है लेकिन मुझे क्या मालूम था कि जब हम 18th March को दिली पहुँचे तो हमने देखा कि दिलीब कुमार साब उस वक्त उनके सियाद बहुत अच्छी थी वो वहाँ बैठे है तो हमने तरिवा शाद यह सर्प्राइज है और दिलीब साब भी क्या शक्सियात है हमने गाना शुरू किया गाना गाते रहे आदा घंटे बाद किया देखा कि लता जी तश्रीफ ला रही है उनको देखके हमने गाना रुक दिया इससे बड़ा सुप्राइज तो होने सकता तो मुझे पहली बार रहता लगा कि आदमी जो खुआप देखता है वो आँखे बंद करके देखता है तो मेरे लिए इससे बड़ा वाड मुझे कभी मिले सकता कि जब सालवे साब ने लता जी से मेरा इंट्रो कराया और मैंने उससे आश्रीबाद दिया पेर्च हुए तो लता जी कहती है कि मुझे याद है इस लड़के ने सारी गामा में क्या क्या चीज़े गाएं थी एक रफीस आपको गाना भी गायता है तो लता जी अगर जिसको याद रखे है तो वो सबसे बड़ा मेरे लिए ऐसा यादगार लंभा जिसको कभी भूलने थकता है फिल्मों का अपने जिक्र किया फिल्मी कलाकानों का जिक्र किया फिल्मी काईकों का अपने जिक्र किया एक फिल्म में आपने खुद भी काया है जिए वहां तक कैसे पहुँचे कब मिला है मौका आपको कि फॉड़ा सापके घर पे रिहरसल्स होई और जब उन्होंनेeg agree अप रिहरसल में सुना तो बहुत बड़िया है आप लोग बहुत ऑच्छी आप्चिस भी ती है उस्ता तो उस्ता दी है बहुत अच्छी लोग हैं अट मेरा सीन सुन लिज ine अप आप बहुर अच्छा गाना है लेकि मेरा सीन जो है आपको समझा दूँ तो आपको समझ में आएगा कि मुझे चाहिए क्या है गाना बहुर अच्छा है लेकि मेरा सीन सुनेंगे तो आपको समझ में आज़े उनों सीन समझा है तो हमारा गाने का अंदाजी बदल गया पिर जब वीर्जारा की रिकॉर्डिंग हुई तो मैंने क्या दिखा कि जब रिकॉर्डिंग पूरी हो चुकी थी तब संजीव कॉली साब ने फॉन किया यह जी हो चुका है गाना आप आजे ही अब तो तीन साड़े तिन का टाइम था दुपैर का अकसर आपने दिखाया कि जो बॉस होते है उनका काम होता है कि वो और्डर देते हैं यह चीज़ मंगा दो यह कर दो बट यह जी ने संजीव कॉली साब से कहा कि संजीव जी बहुत भूग लगी कुछ खाने को मिल सकता है क्या जेके बड़े लोगओं भी बात है तो वीर्जारा के एक्सपीरियंस तर अच्छा था कि सबसे बड़ी बात तो यह मदर्मोन सापके लिए गाने का मौका मिला जावेद अक्तर साब क लिरिक्स और शारू खान साब के लिए गाने का मिला तो हम लोग बहुत खुशनसीब हैं कि इतनी बड़ी कावाली हम लोगों ने गाई ही और ऐसी कोई मैफिल नहीं होती जहां पे लोग इसी एक फरमाइश नहीं करते हैं तो मचाओंगा यह जूरूर समाया बिल्कुल जो बंदिशें थी जमाने की तोड़ हाया हूँ मैं तेरे वास्त दुनिया को छूड़ आया हूँ आया तेरे दर पर दीवाना आया तेरे दर पर दीवाना तेरा दीवाना आया तेरे दर पर दीवाना तेरा दीवाना तेरा दीवाना आया तेरे दर पर दीवाना आया तेरे दर पर दीवाना यह तेरा ही सौधाई यह तेरा ही शैदाई यह तेरा ही सौधाई यह तेरा ही शैदाई तेरे इश्गों मैरे से उमर जाना आया तेरे दर पर दीवाना आया तेरे दर पर दीवाना तेरा जल्वा जो पाओं मैं हर गम भूल जाओं तेरा जल्वा जो मैं पाओं मैं तो हर गम भूल जाओं यहां तो जो है वहते बस इतना रहे ही कहते कहां तो और कहां मैं पराया हूँ यहां में करम इतना दर हो के मुझे पर एक नजर हो करम इतना अगर हो के मुझे पर एक नजर हो जानो दिलवार धूमे जिन्दगी हार धूमे जैसे शम्हा पे मरता है परवाना आया तेरे दर पर दिवाना बहुत है खुबसरत अच्छा तो है इसको जरनतर सुनने के लेकिन घड़ी की जो समय सीमा है उसमें आप और हम सब बंदे हुएं घजलों का भी आपने जिक्र किया घजलें तो आप खर गाती ही हैं गीत भी आपने गाएं हैं इनके अरावा कोई और शेली भी आपने पसंद करी है जी सबस्परत मैंने आपसे का ना घजलों के लावा मुझे बॉली वूड की जो रफी साब के नखमे हैं मुझे लोग सुनते हैं मैं गाता हूँ और उसके रावा सुफियान एक अलाम भी मैंने गाया है एक मेरा पूरा अलबम था मौला का दरबार जिसमें मैंने बहुत सारे सुफिय नखमे गाय थे हदरत अमीर खुत्रो की जिहाले मिस्कीन उसी अलबम में सरकाय गरीम हुआसकी शान में एक मनकबत थी वो मैंने गायी है अगर आब वो सुनाएं थोड़ी से लोगों को तो बड़ी खुशी होगी मुझे बिल्कुल सुनते हैं जो अपना सर चुकाते हैं नसीब उनके बुलन्दी पे पाए जाते हैं फकीर बनके जो आते हैं दर पे खाजा के कसम खुदा की वो सुल्तान बनके जाते हैं आन फसी है मजधार में नईया आन फसी है मजधार में नईया तुम बिन खाजा मुरा कोन खिवया तुम बिन खाजा मुरा कोन खिवया आन फसी है मजधार में नईया आन फसी है मजधार में नईया तुम ने जमाने की बिगड़ी बनाई तुमने जमाने की बिगड़ी बनाई दूबती नईया खाजा बार लगाई तुम ही जमाने के बिगड़ी बनाई तुम भी जमाने के बिगड़ी बनाई तुम बिन खाजा मुरा कौन की बैया तुम बिन खाजा मुरा कौन की बैया आनुपसी है मजधार में नहीं बहुत खुबसरत अंदाज में सूफी भी आपने रिभाया और वही बात है सुनने की छपाउत है लेकिन मजबूरी है कि हमें आपकी जो रचना है पूरी नहीं सुन पा रहे हैं माफ़ी चाहेंगे आकाश्वणी के आप एक रेट के अर्टिस्ट हैं आकाश्वणी से आप कब जुड़े सर मुझे याद है कि मैं 93-94 से गाता हूँ और क्योंके हमारे बुद्रुकों की भी शुरुआत आकाश्वणी से होई मेरे अपनी शुरुआत यहां से होई है आकाश्वणी का इतना बड़ा कांटिब्यूशन है देरी लाइफ मैं जो मैं कभी भूल ने सकता खुश्वणी को फैलने का बहुत शौक है मगर मुमकिन नहीं हवाँ से रिष्टा किये बगएर मुझे याद है कि एक बार मेरे पैर में बहुत जखम था तो उस वक्त मेरे पार इतने पैसे नहीं होते थे कि मैं अपने घड़ से और्ट रिक्षा में या साइकल रिक्षा से आकाश्वणी पहुँच जाओं तो मुझे दो-दो बसे बदल के मैं आकाश्वणी पहुँचा करता था और यहां से जो मुझे चेक मिला करता था उस चेक उस पैसे से मेरा तीन मेने गुज़रा हुआ करता था तो आकाश्वणी ने मुझे बहुत ही मेरी हल्प किये और आज भी जब कभी भी आकाश्वणी से बुलावा आता है तो मैं दोड़़़़दा छलाता हूँ चाहे केंबी हो मुझे सबसे सारा मज़ा आता है यहां गाने में जो एक रूग सुकों मिलता है क्योंकि बुलेवक्त में जो आपके साथी होते है वो आपके असल साथी होते है तो इसलिए आकाशमणी का बहुत बड़ा कांटिप्यूशन है मेरी लाइफ में तो इसलिए आकाशमणी का ममेशाँ याद रगता हूँ साथ मैं मैं आपसे ये भी करना चाहूँगा कि इनसान की कामवी मैं बहुत सारी चीजें एक साथ होती है तो ही कामियब बनता है सबसे पहला तो माबाप का अशिरवाद क्योंकि बशीर बदल कहा है कि सक्त रहों में भी आसान सफर लगता है ये मेरी माँ की दौाओं का असर लगता है गुरों का अशिरवाद और सुनने वालों का प्यार तो आज तक मुझे जिन लोगों ने मेरा संगी सुनते हैं मुझे शिरवाद देते हैं प्यार देते हैं उनसे मैं ये गुज़ारिश करूँगा कि हमेशा अपना प्यार मुहबत मेरे साथ रहें चारी रखें ये मुझे बड़ी गुज़ारिश है बहुत बहुत शुक्रिया इसके एक और चीज़ समझाना चाहेंगा हमारे देश के लावा विदेशों में भी आपने कुछ कॉंसर्स की है कैसा अनुभाव रहा हुआ का कुछ हमारे शुरताओं के साथ शेयर करना चाहेंगा जी मुझे याद है वैसे तो मैंने परवाले की महरबारी से काफी जग़ा गया हूँ मैं लेकिन लंडन में एक मेरा परफामेंस था और अपने इंडिया में अगर कुछ लोग आपको परफामेंस के बाद आपको घेल ले प्यार करें फोटोग्राफ फोटोग्राफ लें तो बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है लेकिन जब पराय मुलक में आप जाते हैं और वहां ये चीज़ आपके साथ होती है तो बहुत ही अलग अनुभा होता है लेंडर में मेरे कॉंसर्ट था तो वहां लोगों ने मुझे छोड़ा नहीं बहुत दिर तक मैं गाया बहुत दिर तक सुना बहुत प्यार मिला तो उस रात को मुझे जो है वो खुशी से नीन नहीं आई था अच्छा खुशी के कारण नीन नहीं आई बेकुशी बात परिवार एक विरासत को आप निभाते चले आ रहा है आपके बात आपके परिवार में इस लाइन में कोई है चाटी पीडीजेस में हम लोग गारा है लेकिन मुझे खुशी है कि जो मेरे बेटे हैं वो भी चोटे हैं अभी लेकिन वो भी अभी संगीत सीख रहा है तो ये सिलसला जो है श्रा जारी है और चाहना भी चाहिए और मैं ये भी आप से कहना चाहूँगा कि देखिए एक जिन्दकी में माबाप का बहुत बड़ा रोल है मा के लिए सबी लोग लिखते हैं और मा का योगदान भी बड़ा है लेकिन पिता की जो कुर्बानिया होती है जोसे उसके सेक्रिफाइसे होते हैं उसको लोग थोड़ा सा कम ध्यान देते हैं तो मैंने कोशिश ये की कि शकील आजमी साब से एक नजम लिख भाई जो पिता के लिए है जितने भी दुनिया के जितने भी पिता है उनको वो समर्पित है और वो नजम लोगों ने काफी पसंद की है कितने मुश्किल से मेरे बाप ने पाला मुझ को अपने हिस्से का खिलाया हैनिवाला मुझ को तो मैं जाता हूँ कि जाते जाते आप वो नजम मेरी जरूर सुना है बिलकुल सुनते है कितनी मुश्किल से मेरे बाप ने पाला मुझे को कितनी मुश्किल से मेरे बाप ने पाला मुझे को अपने हिस्से का खिलाया है ने बाला मुझे को अपने हिस्से का खिलाया है ने बाला मुझे को कितनी मुश्किल से मेरे बाप ने पाला मुझे अपने हिस्से का खिलाया ने बाला मुझे को यह बिलकुल हकिकात है हर इनसान की हकिकात है बहुत ही खुबसरत रचना है बिलकुल दिल को छुने वाली रचना है मुहमद वकिल साथ समय की सीमा में हम सब बंदे हैं चलते चलते एक संदेश हमारे सबी शोताओं के लिए आपकी तरफ से संदेश मेरा यही है जो मेरे म्यूजिक करने वाले भाई है संगीत करने वाले आर्टिस्स जो अभी इस फील्ड में आ रहा है कि आप प्लीज दिमानदरी से अपने गुरूर से सीखें कड़ी मेनत कीजिए रियाज कीजिए तो आपका नाम अपने आप हो जाएगा नाम पर ध्यान मत दीजिए और जो सुनने वाले हैं उनसे यह गुजारिश है जो संगीत को प्यार करते हैं अपने प्यार, महबत, और होसला, अफ़ाई हमारे साथ बनाया रखिए क्योंकि एक शेर है कि ना पूछो दर्द मंदों की दुआ की ना पूछो दर्द मंदों की दुआ की बदल देती है यह मर्ती खुदा की बहुत ख़ब, बहुत ख़ब बहुती अच्छा संदेश आपने दिया है और चलते चलते हम भी इश्वर से यही दूआ करते है कि जिस तरीके से आज खामयावर के इस मकाम पे आगे भी आपके बहुत सारे ख्वाब होंगे इश्वर आपको हर जेगे खामयावी दे और आप नित नए आयम को छूते जाएं आप इस टूडियो में आए समय निकाल करके हमारे शुताओं के साथ संगीत यात्रा का अनुभा हो साजा किया उमेद करते हैं आने वाले करिक्रमों में भी आप इसी तरह के समसी मिलते रहेंगे और अपने अनुभा हुमारे शुताओं तक पहुचाते रहेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद इस करिक्रम साज और आवाज में आने के लिए साज और आवाज साज और आवाज के इस अद्भुत संगम का आनंद लीजिए हर बुद्वार शाम चार बजी जिसमें हम रूबरू करवाते हैं संगीत के मशहूर कलाकारों से सुनते रहिए हर बुद्वार शाम चार बजी साज और आवाज